दादासाहेब जयवंत वाघमारे, इन्हें आर्थराइटिस की तकलीफ थी। उनके पैर की एड़ी में जोड़ों में दर्द और घुटनों में सूजन थी। उन्होंने कई अस्पतालों में इलाज कराया, लेकिन उन्हें कहीं से भी राहत नहीं मिली।
मैं दादासाहेब जयवंत वाघमारे सोलापुर का रहने वाला हूँ। मुझे आर्थराइटिस की तकलीफ थी। शुरुआत में मुझे पैर की एड़ी में दर्द हो रहा था, फिर मेरे घुटनों में सूजन आ गई और जोड़ों में भी तकलीफ और दर्द होने लगा। मैंने कई अस्पतालों में इलाज करवाया, लेकिन मेरी तकलीफ में कोई सुधार नहीं आया। मेरे एक रिश्तेदार ने मुझे अकलूज में इलाज के लिए बुलाया। मैं वहाँ अस्पताल में दस दिनों तक भर्ती रहा। वहाँ के डॉक्टर ने मुझे जोड़ों का ऑपरेशन करने की सलाह दी थी। उसी अस्पताल के एक मरीज मरीज ने मुझे बताया कि ऑपरेशन से कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए मैंने अस्पताल से छुट्टी ले ली। लेकिन दर्द असहनीय होने के कारण मैंने हिप जॉइंट का ऑपरेशन करने का निर्णय लिया। ऑपरेशन के बाद मेरी रीढ़ की हड्डी में दर्द होने लगा, डिस्क बुरी तरह फंस गई, मेरी गर्दन की नसें फंस गई और मैंने अपनी गर्दन घुमा नहीं पा रहा था।
वाघमारे जी की तकलीफें ऑपरेशन के बाद भी ख़त्म नहीं हुई। तभी उन्हें यूट्यूब के ज़रिए मॉडर्न होम्योपैथी के बारे में पता चला और उन्होंने वहाँ उपचार शुरू किए।
मैं बहुत तकलीफ में था, तभी मुझे मॉडर्न होम्योपैथी के बारे में पता चला और मैंने वहाँ से रीढ़ की हड्डी और गर्दन के असहनीय दर्द के लिए इलाज शुरू किया। मैंने यूट्यूब पर मॉडर्न होम्योपैथी के वीडियो देखे और फिर वहाँ दिखाने आया। पिछले दो सालों में यहाँ इलाज कर रहा हूँ। पहले मेरा वज़न बहुत कम हो गया था, लेकिन वह भी बढ़ गया है। अब मैं पहले से अधिक ताजगी महसूस कर रहा हूँ और मेरी सेहत में सुधार हुआ है। पहले मैं सोचता था कि मैं ठीक हो पाऊँगा या नहीं, इस चिंता में सिरदर्द होने लगा था, लेकिन अब वह भी ठीक हो गया है। मुझे चार सालों से बार बार चक्कर आते थे, जिसकी वजह से मैं बहुत डर गया था। कहीं भी जाने के लिए मुझे किसी का सहारा लेना पड़ता था। मॉडर्न होम्योपैथी के इलाज से मुझे चक्कर आना कम हो गया, जिससे मुझे भरोसा हो गया कि मैं ठीक हो जाऊंगा, इसलिए मैंने इलाज जारी रखा। मैं पंढरपुर के आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखाया था। उन्होंने मुझे बताया कि मेरी तकलीफ़ आयुर्वेदिक इलाज से कम नहीं होगी, इसलिए मुझे होम्योपैथिक का इलाज लेना चाहिए।
मॉडर्न होम्योपैथी के उपचार लेने के बाद उन्होंने पंद्रह दिनों में ही अपनी तबीयत में काफ़ी सुधार महसूस किए। उनका वजन बढ़ गया, उन्हें चक्कर आना कम हुआ और उन्हें पैर की एड़ी में दर्द, घुटनों में दर्द और सूजन, जोड़ों में दर्द, गर्दन और रीढ़ की हड्डी में असहनीय दर्द होता था, अब वह बहुत कम हो गया है और वे काफ़ी बेहतर महसूस कर रहे हैं।
मुझे होम्योपैथिक का इलाज शुरू करने के बाद मुझे दर्द भी दर्द में कमी आई। इलाज शुरू करने के बाद पंद्रह दिनों में मैंने अपनी सेहत में सुधार महसूस किया। मुझे पैर की एड़ी में दर्द, घुटनों में दर्द और सूजन, जोड़ों में दर्द, गर्दन में रीढ़ की हड्डी में असहनीय दर्द होता था, जो अब कम हो गया है। अब मेरी सेहत में सत्तर से अस्सी परसेंट सुधार हुआ है। जोड़ों का ऑपरेशन करने से पहले मेरा चलना फिरना बंद हो गया था। गाड़ी पर चढ़ना उतरना मुश्किल हो गया था। चलते चलते ठोकर लगने से मैं गिर जाता था। उठते बैठते और चलते समय मेरे घुटनों में आवाज़ होती थी। अब ये सब ठीक हो गया है और मुझे दर्द महसूस नहीं होता। मैं हर पंद्रह दिनों में डॉक्टर विजय कुमार माने सर को दिखाने जाता हूँ और उनके निर्दोष निर्देशों के अनुसार इलाज जारी रखे हुए हैं। इन दवाओं का मुझे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ और दवाइयाँ लेने का तरीका भी बहुत आसान है। मैं हर वक्त दवाइयाँ अपने पास रखता हूँ और जैसे बताया गया है वैसे ही लेता हूँ। मॉडर्न होम्योपैथी का इलाज शुरू करने से पहले मैं सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में तकलीफ होती थी, लेकिन अब एक से डेढ़ महीने में के अंदर बहुत फ़र्क है। अब मैं आराम से सीढ़ियाँ चढ़ और उतर सकता हूँ, गाड़ी पर बैठ सकता हूँ। मुझे बहुत आराम मिला और मेरा इलाज अभी कुछ दिनों तक जारी रहेगा। अगर मेरे जैसे किसी को भी ये तकलीफ़ है तो ज़रूर मॉडर्न होम्योपैथी का इलाज ले। मुझे बहुत अच्छा फ़क्र महसूस हुआ है। मुझे बहुत अच्छा फ़र्क महसूस हुआ है, वो भी कम समय में। उनको भी इसका लाभ मिलेगा, आपको भी इसका लाभ मिलेगा।
मॉडर्न होम्योपैथी के उपचार लेने से वाघमारे जी अब पूरी तरह से ठीक हो गए हैं। पहले की तरह अब उनका चलना फिरना फिर से शुरू हो गया है। वो अब आराम से सीढ़ियां चढ़ सकते हैं और उतर भी सकते हैं और अब वह स्वस्थ और खुशहाल जीवन जी रहे हैं।